Hello everyone, welcome to my channel Anurag Yt edit. आज ये deled first semester के लिए हिंदी की दूसरी क्लास है। इससे पहले हमने 20 बहुविकल्पी प्रश्नों को करवा दिया है। यदि आपने वो क्लास नहीं देखी तो चैनल में जाके देख सकते हैं। आज के इस क्लास में प्रश्न नंबर 21 से हम शुरू करेंगे। पहला प्रश्न है, ध्वनि के नियम का प्रारंभ किया था। ऑप्शन ए ग्रासमन ने, ऑप्शन बी ग्रियर्सन ने, ऑप्शन सा भोलानाथ तिवारी ने, ऑप्शन दा चाकसी ने। याद रखिएगा, ध्वनि के नियम का प्रारंभ ग्रियर्सन द्वारा किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, हिंदी में कितनी बोलियां प्रचलित हैं? ऑप्शन आ तीन, ऑप्शन बा बारह, ऑप्शन सा अठारह, ऑप्शन दा अनगिनत। हिंदी में जो बोलियां हैं वो हिंदी में बोलियों की संख्या अठारह है। और ये पूछा जाए हिंदी में उपभाषाएं कितनी हैं, तो याद रखिएगा हिंदी में उपभाषाओं की संख्या पाँच है। जिस प्रकार से बोलियां अठारह हैं उसी प्रकार से हिंदी में उपभाषाएं पाँच हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, वर्ण द प्लस या से मिलकर संयुक्त वर्ण बनता है। ऑप्शन आई घा, ऑप्शन बा धा, ऑप्शन सा दया, ऑप्शन दा इनमें से कोई नहीं। वर्ण द प्लस या से मिलकर धा का निर्माण होता है। जिस प्रकार से जैसे हम यहाँ पे कोई शब्द लिखते हैं राम, तो राम शब्द का निर्माण यहाँ पे रा प्लस आ प्लस मा प्लस आ से मिलकर होता है। उसी प्रकार से यहाँ पे धा का निर्माण दा प्लस आ या के मिलने से होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, जिन वर्णों का उच्चारण बिना बाधा और अवरोध के होता है ऐसे वर्ण को कहते हैं। ऑप्शन आ स्वर, ऑप्शन बा व्यंजन, ऑप्शन सा आबा दोनों, ऑप्शन दा वर्णमाला। जिन वर्णों का उच्चारण बिना बाधा और अवरोध को होता है ऐसे वर्णों को हम स्वर कहते हैं। इसकी दूसरी परिभाषा है, जिन वर्णों का उच्चारण स्वतंत्रता पूर्वक होता है उन्हें स्वर कहते हैं। और यहीं से यह पूछा जाता है कि व्यंजन किसे कहा जाता है, तो जिन वर्णों का उच्चारण स्वरों की सहायता से किया जाता है उन्हें व्यंजन कहा जाता है। और वर्णमाला की परिभाषा याद रखिएगा, वर्णों के व्यवस्थित क्रम को वर्णमाला कहते हैं। तो यहाँ पे ये तीनों परिभाषाएं बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अति लघुत्तरीय में इनसे आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन असत्य है? ऑप्शन आ ता ओष्ठ व्यंजन है, ऑप्शन बा सा ऊष्म व्यंजन है, ऑप्शन सा फा ओष्ठ व्यंजन है, ऑप्शन दा छा संयुक्त व्यंजन है। तो यहाँ पे हमें जो अशुद्ध है उसे बताना है। तो संयुक्त व्यंजन के अंतर्गत आपके छा, त्रा, ज्ञा और ये ऋषि आते हैं, तो इसमें छा दिया हुआ है तो ये आपका सही है। नेक्स्ट यहाँ पे है ऊष्म व्यंजन। ऊष्म व्यंजन के अंतर्गत आपके सा, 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 हा, ये आपके चार व्यंजन आते हैं, तो यहाँ पे ये सा दिया हुआ है, ये भी आपका सही है। और यहाँ पे यदि ओष्ठ व्यंजन की बात की जाए तो याद रखिएगा ओष्ठ ओष्ठ व्यंजनों के उच्चारण पा वर्ग में आने वाले सभी वर्णों के होते हैं, जैसे पा, फा, बा, भा, मा, इन सभी वर्णों का उच्चारण ओष्ठ से होता है। तो ये आपके ब सा दा ऑप्शन तीनों सही हैं, किंतु ऑप्शन नंबर आ ये गलत है। पिछले क्लास में हमने बताया था कि एक ट्रिक याद रखिएगा, के टी एम दो, जहां पे के से कंठ याद रखना था, टी से तालु, एम से मूर्धा और डी से दंत और ओ से याद रखिएगा ओष्ठ। ये यदि आप याद रखते हैं तो सभी वर्णों का उच्चारण आप आसानी से कर सकते हैं। कंठ में आपका का वर्ग के सभी व्यंजन आते हैं, जैसे का, खा, गा, घा, अंगा। तालु के अंतर्गत च वर्ग के सभी वर्ण आते हैं, जैसे चा, छा, जा, झा, इया। मूर्धा के अंतर्गत आपके टा वर्ग के सभी वर्ण आते हैं, जैसे टा, ठा, डा, ढा, ना। और दंत के अंतर्गत ता वर्ग के सभी वर्ण आते हैं, जैसे ता, था, दा, धा, ना। और ओष्ठ के अंतर्गत पा वर्ग के सभी वर्ण आते हैं, जैसे पा, फा, बा, भा, मा। तो इस ट्रिक को याद रखिएगा। यदि ये सीरियल आप याद रखते हैं तो यहाँ पे ये जो सीरियल होता है ये आपको ज्ञात ही होता है कि का से ज्ञा तक जो आपके ये सभी वर्णमाला होती है, इनमें सभी वर्ण क्रमशः बनते हैं। केवल आपको ये सीरियल याद रखना है और ये सभी वर्णों का उच्चारण स्थान आप आसानी से याद कर सकते हैं। तो यहाँ पे ता का जो ओष्ठ व्यंजन है ये यहाँ पे गलत है। नेक्स्ट प्रश्न है, चा वर्ग है। ऑप्शन आ तालब, ऑप्शन बा दंत, ऑप्शन सा ओष्ठ, ऑप्शन दा दंतोष्ठ। तो अभी आपने ट्रिक देखा था के टी एम दो, तो यहाँ पे चा वर्ग पूछा गया है, तो इसमें का वर्ग आता है, इसमें चा वर्ग आता है और टी को यहाँ पे तालु बोला जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा तालु, या इसे तालव्य के नाम से जानते हैं। तो राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन पार्श्विक वर्ण है? ऑप्शन आ या, ऑप्शन बा रा, ऑप्शन सा ला, ऑप्शन दा वा। याद रखिएगा पार्श्विक जो वर्ण होते हैं वो आपके ला पार्श्विक वर्ण के अंतर्गत आता है। यदि यहाँ पे या, रा, वा की बात की जाए तो ये सभी आपके अंतःस्था व्यंजन के अंतर्गत आते हैं। अंतःस्था व्यंजनों की संख्या चार होती है और इसके अंतर्गत या, रा, ला, वा ये सभी व्यंजन आते हैं, किंतु इनमें जो ला होता है, ला आपका पार्श्विक वर्ण कहलाता है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन उत्क्षिप्त व्यंजन है? ऑप्शन आ यावा, ऑप्शन बा डाडा, ऑप्शन सा भामा, ऑप्शन द स स सहा। तो याद रखिएगा उत्क्षिप्त व्यंजन आपके डा और ढा ये होते हैं, ये दोनों आपके उत्क्षिप्त व्यंजन के अंतर्गत आते हैं। या और वा अंतःस्था व्यंजन के अंतर्गत, भामा जो होते हैं स्पर्श व्यंजन सकते हैं और स स स हा जो होते हैं ये आपके ऊष्म व्यंजन के अंतर्गत आते हैं। तो ये सभी पॉइंट आपको याद रखिएगा। नेक्स्ट है, ज्ञा को वर्णमाला में माना जाता है। ऑप्शन आ संयुक्त व्यंजन, ऑप्शन बा द्विगुण व्यंजन, ऑप्शन सा स्वर, ऑप्शन दा व्यंजन। याद रखिएगा जो ज्ञ होता है इसको संयुक्त व्यंजन माना जाता है और संयुक्त व्यंजनों की संख्या चार होती है, जिसमें से छा, त्रा, ज्ञा और ये ऋषि, ये सभी आपके संयुक्त व्यंजन के अंतर्गत आते हैं। और स्वरों की संख्या हिंदी में याद रखिएगा, स्वरों की संख्या ग्यारह होती है और व्यंजनों की संख्या याद रखिएगा, हिंदी में व्यंजनों की संख्या तैंतीस होती है और द्विगुण व्यंजनों की संख्या दो होती है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन सा अंतःस्थ व्यंजन वर्ण नहीं है? तो अंतःस्थ व्यंजन वर्ण के अंतर्गत चार वर्ण आते हैं, जिसमें से या, रा, ला, वा आते हैं। आप देखेंगे या दिया हुआ ये सही है, रा भी सही है, ला भी सही है, किंतु माँ जो है ये आपके अंतःस्थ वर्ण के अंतर्गत ना कर ये माँ आपका स्पर्श व्यंजन के अंतर्गत आता है और स्पर्श व्यंजनों की संख्या याद रखिएगा पच्चीस होती है। नेक्स्ट पॉइंट है, वर्णमाला में किसे स्पर्श संघर्षी कहा जाता है? ऑप्शन आ क वर्ग, ऑप्शन बा टा वर्ग, ऑप्शन स चा वर्ग, ऑप्शन दा पा वर्ग। याद रखिएगा स्पर्श संघर्षी चा वर्ग को कहा जाता है। राइट आंसर हो जाएगा इकतीस का सा। और जिसमें से चा वर्ग के अंतर्गत याद रखिएगा चा, छा, जा, झा, ये वर्ण आते हैं, इन्हें याद रखिएगा। इसी प्रकार से यदि का वर्ग बोला जाता है तो का वर्ग का अर्थ होता है का, खा, गा, घा, अंगा। टा वर्ग बोला जाता है तो इसके अंतर्गत आते हैं टा, ठा, डा, ढा, आड़ा। इसी प्रकार से पा वर्ग के अंतर्गत आते हैं पा, फा, बा, भा और मा। इनको आपको इस प्रकार से याद रखिएगा। यदि पा वर्ग बोला जाता है तो उसके सभी वर्ण आएंगे। इसी प्रकार से चा वर्ग के अंतर्गत चा, छा, जा, झा, इया आता है। तो इस पर संघर्षी आपके दो तरीके से ऑप्शन में आ सकता है, या तो चा वर्ग लिखा होगा या फिर इस प्रकार से चा, छा, जा इस प्रकार से कोई वर्ण लिखे होंगे तो ये भी आपका सही होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से किस शब्द शुद्ध मात्रा प्रयुक्त हुई है? यहाँ पे शुद्ध मात्रा बताना है कि कौन सा सही है। ऑप्शन आ रेणु, ऑप्शन बा रेणु, ऑप्शन सा रेणु, ऑप्शन दा रेणु। तो यहाँ पे शुद्ध मात्रा किसमें प्रयुक्त हुई है? तो याद रखिएगा ये जो ना होता है ये आपका गलत होता है। शुद्ध जो होता है इस ना की जगह इस ना का प्रयोग किया जाता है। तो ये तो पहले और दूसरे ये गलत हो जाएंगे। अब बचता है आपका सा और दा। तो सा और दा में देखेंगे तो रेणु जो होता है ये वाला आपका सही रहेगा, ये जो है ये गलत रहेगा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग में कंठ तालव्य है? ऑप्शन आ ए आई, ऑप्शन बा चाचा, ऑप्शन सा यावा, ऑप्शन दा ताथा। तो यहाँ पे कंठ तालव्य दिया हुआ है, अर्थात कंठ तालव्य का अर्थ होता है कंठ प्लस तालु से जिन वर्णों का उच्चारण होता है। तो कंठ और तालु से किन वर्णों का उच्चारण होता है, यदि इसे देखेंगे ए ए को, तो ए का जो निर्माण होता है, ए का निर्माण याद रखिएगा आ धन ई के मिलने से होता है, जहाँ पे आ का उच्चारण स्थान कंठ रहता है और ई का उच्चारण स्थान तालु होता है। तो राइट आंसर ये हो जाएगा कि कंठ तालव्य जो है ए आई के अंतर्गत आते हैं। ए आई का उच्चारण स्थान कंठ तालव्य से होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रश्न नंबर थर्टी फोर है, औ का उच्चारण स्थान है। ऑप्शन आ कंठोस्थ, ऑप्शन बा दंतोष्ठ, ऑप्शन सा दंत, ऑप्शन दा तालव्य। यहाँ पे औ दिया हुआ है तो औ का जो उच्चारण स्थान होता है अर्थात औ तीन वर्णों से मिलकर बना होता है, तो औ का निर्माण आ धन ओ के मिलने से होता है, जहाँ पे ये जो ओ होता है ये दो वर्णों से मिलकर बना होता है, आ धन उ से। आ आपका पता है कि आ जो होता है, आ का उच्चारण स्थान कंठ से होता है और उ का उच्चारण स्थान आपका ओष्ठ से होता है। तो इस प्रकार से जो ओ रहता है इसका उच्चारण स्थान कंठोष्ठ से होता है, तो जो अ होगा इसका भी उच्चारण स्थान कंठोष्ठ से होगा। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ कंठोष्ठ। इस प्रकार से यदि इसे आप डायरेक्ट आपको नहीं याद रहता कि अ का उच्चारण स्थान कंठोष्ठ से होता है, तो आप इसे इस प्रकार से भी याद रख सकते हैं कि अ जो वर्ण है ये दो शब्दों दो वर्णों से मिलकर बना होता है, जिसमें से पहला आ धन ओ होता है और ये जो ओ होता है ये भी दो वर्णों से मिलकर बना होता है, जिसमें पहला आ और दूसरा उ रहता है। इसके बाद ये जो आ रहता है इसका उच्चारण स्थान कंठ से होता है और उ का उच्चारण स्थान ओष्ठ से होता है। तो ये जो औ पूरा रहेगा इसका उच्चारण स्थान कंठोष्ठ से होगा, तो औ का उच्चारण स्थान भी आपका कंठोष्ठ से होगा। इस प्रकार से इसे आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा स्पष्ट संघर्षी है? ऑप्शन आ का, ऑप्शन बच्चा, ऑप्शन सा हा, ऑप्शन दा पा। स्पष्ट संघर्षी के बारे में आपने अभी पढ़ा था कि जो चा वर्ग आता है, चा वर्ग स्पष्ट संघर्षी के अंतर्गत आता है और इसके अंतर्गत आने वाले वर्ण होते हैं चा, छा, जा और झा। इनमें से देखेंगे कौन सा ऑप्शन में दिया हुआ है, तो ये जो चा है ये देखिए ऑप्शन में दिया हुआ है, तो स्पष्ट संघर्षी के अंतर्गत ऑप्शन नंबर बा अर्थात चा आएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, फा का उच्चारण स्थान क्या है? ऑप्शन आ कंठ, ऑप्शन बा तालु, ऑप्शन सा ओष्ठ, ऑप्शन दा दंत। फा, फा याद रखिएगा, फा किस वर्ग के अंतर्गत आता है? फा पा वर्ग के अंतर्गत आता है। और आपको ट्रिक तो याद ही होगी, के टी एम दो, जहां पे ये आता है का वर्ग, चा वर्ग, टा वर्ग, ता वर्ग और ये आता है पा वर्ग। तो पा वर्ग के अंतर्गत ये ओ आता है, ओ का अर्थ होता है ओष्ठ, और यहाँ पे फा दिया हुआ है तो फा भी किसमें आ जाएगा, ओष्ठ में आ जाएगा। तो फा का उच्चारण स्थान क्या होगा, ओष्ठ होगा। इस प्रकार से आप इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन ऊष्म व्यंजन नहीं है? ऑप्शन आ सा, ऑप्शन बा पा, ऑप्शन सा, ऑप्शन द रा। यहाँ पे ऊष्म व्यंजन पूछा गया है। आपको ज्ञात है कि ऊष्म व्यंजनों की संख्या चार होती है, जिसमें से ये सा, सा, सा और ये हा आता है। किंतु यहाँ पे देखेंगे ये सा तो दिया हुआ है, ये भी सा दिया है, यहाँ पे पा दिया है, यहाँ पे ये टाइपिंग मिस्टेक हो गया है, पा की जगह यहाँ पे सा ये होना चाहिए था। तो ये तीनों ऑप्शन आपके सही है। इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दा, और यहाँ पे पा के स्थान पे ये सा कर लीजिएगा। ये तीनों आपके सही हैं, ये आपका गलत होगा। नेक्स्ट है संयुक्त स्वर हैं। ऑप्शन आ आ ई उ सी, ऑप्शन बा आ ई उ ए ऐ ओ, ऑप्शन सा आ बा दोनों, ऑप्शन दा इनमें से कोई नहीं। संयुक्त स्वर ऐसे स्वर जो दो स्वरों से मिलकर बने होते हैं उन्हें हम संयुक्त स्वर कहते हैं। जैसे यहाँ पे हम देखेंगे ऑप्शन नंबर आ देखेंगे तो आ ई उ ऋषि, ये जितने भी चार स्वर दिए हुए हैं ये सभी किन्हीं भी दो स्वरों से मिलकर नहीं बनते, अर्थात ये स्वयं का निर्माण करते हैं। और ऑप्शन नंबर बा की यदि बात की जाए तो ये जो आ है, आ आ दो स्वर से मिलकर बनता है। इसका निर्माण जो होता है यहाँ पे आ और आ ये दो वर्णों के मिलने से होता है। इसी प्रकार से यदि ई की बात की जाए तो ई आपका ई प्लस ई इन दो स्वरों के मिलने से होता है। इसी प्रकार से उ का निर्माण उ प्लस उ के मिलने से होता है। आई का निर्माण आपका आ धन ई के मिलने से होता है और ओ का निर्माण आ धन उ के मिलने से होता है और औ का निर्माण आपका यहाँ पे आ धन ओ के मिलने से होता है। तो इस प्रकार से ये जितने भी स्वर हैं ये किन्हीं की ये किन्हीं न किन्हीं दो स्वरों के मिलने से हुए इनका निर्माण हुआ है, इसलिए इन्हें हम संयुक्त स्वर कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर बा इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट है वर्णमाला में अंतःस्थ व्यंजन है। ऑप्शन आ चार, ऑप्शन बा पाँच, ऑप्शन सा छह, ऑप्शन द सात। याद रखिएगा अंतःस्थ व्यंजनों की संख्या चार होती है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। और अंतःस्थ व्यंजन आपके या, रा, ला और वा, ये आपके अंतःस्थ व्यंजन कहलाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है वर्ण स स स ह कौन से व्यंजन कहे जाते हैं? ऑप्शन आ स्पर्शी, ऑप्शन बा संघर्षी, ऑप्शन सा अबा दोनों, ऑप्शन दा इनमें से कोई नहीं। याद रखिएगा वर्ण स स स ये आपके स्पर्शी और संघर्षी दोनों प्रकार के व्यंजन कहे जाते हैं। और याद रखिएगा ये जो सा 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 होते हैं इन्हें हम ऊष्म व्यंजन भी कहते हैं। तो ये आपको तीनों बातें याद रखनी है और इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, संयुक्त व्यंजनों की संख्या कितनी है? ऑप्शन है छः, ऑप्शन बा पाँच, ऑप्शन स चार, ऑप्शन द तीन। संयुक्त व्यंजनों की संख्या आपकी चार है और संयुक्त व्यंजन के अंतर्गत छा, त्रा, ज्ञा और ऋषि ये आपके संयुक्त व्यंजन के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, हंस पद का चिन्ह क्या है? याद रखिएगा जितने भी आपके विराम चिन्ह हैं उन विराम चिन्हों को किन किन चिन्हों से प्रदर्शित किया जाता है ये आपको याद रखिएगा। जैसे इसमें हंस पद का चिन्ह पूछा गया है, ऑप्शन नंबर आ, ऑप्शन नंबर बा, ऑप्शन नंबर सा और ऑप्शन नंबर दा दिया हुआ है। तो हंस पद का जो चिन्ह होता है, हंस पद का चिन्ह आपका ऑप्शन नंबर बा बनता है, अर्थात इस प्रकार से जो चिन्ह बनता है ये हंस पद का चिन्ह होता है। यदि बात किया जाए इस चिन्ह का, तो इस चिन्ह का नाम होता है प्रश्नवाचक चिन्ह इसे कहते हैं। और ये जो चिन्ह होता है ये आपका अर्धविराम का चिन्ह रहता है। और ये जो चिन्ह होता है ये आपका बड़ा को दर्शाता है या फिर छोटा को दर्शाता है। जिस तरफ से इसका मुंह इस प्रकार से खुला है तो ये इसके बड़ा को दर्शाएगा, जैसे सात ग्रेटर देन छः, तो ये इसका चिन्ह हो जाएगा। और यहीं पे यदि सात इस प्रकार से लेस देन सिक्स बना होता तो यहाँ पे छोटे को दर्शाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, अर्ध संवृत स्वर है। ऑप्शन आ ए ओ, ऑप्शन बा ए ओ, ऑप्शन सा ई ए आ, ऑप्शन दा आ। तो यहाँ पे अर्ध संवृत स्वर हमें बताना है कि कौन से आएंगे। अर्ध संवृत स्वर के अंतर्गत ए और औ आते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, कंठ ध्वनि का सही प्रयोग है, अर्थात कौन से इनमें से कौन सा शब्द है जो कंठ से उच्चारित होता है। कंठ से कौन सा ध्वनि सही प्रयोग होगा, अर्थात कंठ से कौन सा उच्चारित होगा। कंठ से उच्चारित होने वाले जो आपके वर्ण होते हैं वो होते हैं का, खा, गा, घा, अंगा, साथ में आ और ये आ, ये आपके कंठ से उच्चारित होने वाले वर्ण होते हैं। तो देखेंगे यदि यहाँ पे बात किया जाए कुर्सी की, तो कुर्सी का उच्चारण स्थान का तो आपका सही है, किंतु सा आपका कंठ से उच्चारण नहीं होता, तो ये गलत हो जाएगा। मेज में माँ और जा दोनों ही कंठ से उच्चारण नहीं होते, ये भी गलत होगा। खड़क में देखेंगे तो खा जो आपका है ये आपका कंठ से उच्चारित होता है और का भी आपका कंठ से उच्चारित होता है। और ये जो डा होता है ये भी आपका कंठ के अंतर्गत आता है, इसलिए सही होगा। और दवात में कोई भी यहाँ पे कंठ से उच्चारित होने वाले वर्ण नहीं दिया हुआ है, इसलिए ये भी ये गलत हो जाएंगे। राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर सा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा मूर्धन ध्वनि नहीं है, अर्थात यहाँ पे हमने ट्रिक पढ़ा था के टी एम दो, और मूर्धन के अंतर्गत हमें ये यम आता है और यम के अंतर्गत कौन कौन से वर्ण आएंगे, इसके अंतर्गत का वर्ण, चा वर्ग और यहाँ पे टा वर्ग।
तो मूर्धा के अंतर्गत, टा वर्ग के अंतर्गत आने वाले वर्ण होते हैं। यहाँ पे देखेंगे मूर्धन ध्वनि, टा आपका मूर्धन ध्वनि आएगा, ठा भी मूर्धन ध्वनि आएगा, डा भी मूर्धन ध्वनि आएगा, लेकिन ये जो ढा है ये आपका मूर्धन ध्वनि के अंतर्गत नहीं आता, ये मूर्धा से नहीं बोला जाएगा। आपको याद रखना है ये आपका ढा और ये डा, ये आपके उत्क्षिप्त व्यंजन के अंतर्गत आते हैं, इसलिए ये मूर्धन ध्वनि नहीं कहलाते हैं। नेक्स्ट है ध्वनि का उच्चारण स्थान के आधार पर होता है। ऑप्शन है तालब, ऑप्शन बा दंत, ऑप्शन सा कंठ, ऑप्शन दा ओष्ठ। तो यहाँ पे ध्वनि का उच्चारण स्थान यहाँ पे इन सभी के द्वारा होता है, तालु से, कंठ से, दंत से, ओष्ठ से, किंतु ऑप्शन इसमें दंत दिया हुआ है। तो नेक्स्ट है दंतोष्ठ से उच्चारित होने वाले व्यंजन है। ऑप्शन आ पा वा, ऑप्शन बा यारा, ऑप्शन सा काचा, ऑप्शन दा टाठा। यहाँ पे दंत ओष्ठ अर्थात दंत से भी उच्चारित हो रहे हों और ओष्ठ से भी उच्चारित हो रहे हों। तो दंत से कौन कौन से उच्चारित होते हैं? तावर्ग के अंतर्गत आने वाले, और ओष्ठ से उच्चारित होने वाले जो वर्ण होते हैं वो पावर्ग के अंतर्गत आते हैं। अब ऑप्शन में देखेंगे तो यहाँ पे ता वर्ग के अंतर्गत वा-, आने वाले कोई भी नहीं दिया, लेकिन पा वर्ग के आने अंतर्गत आने वाले वर्ण होते हैं पा, फा, बा, भा और मा। तो यहाँ पे जो फा है ये आपका देखिए दंतोष्ठ से उच्चारित होगा, तो यहाँ पे फा आ जाएगा। और दूसरा देखेंगे यदि वा की बात किया जाए तो वह आपका आपका दंतोष्ठ से होता है, तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, फा और वा आपके दंतोष्ठ से उच्चारित होने वाले व्यंजन है। और यहाँ पे का आपका कंठ से उच्चारित होगा और चा आपका यहाँ पे तालु से उच्चारित होगा। और यदि यहाँ पे या की बात की जाए तो या आपका तालु से उच्चारित होगा और रा आपका मूर्धा से उच्चारित होगा, और टा और ठा ये दोनों जो हैं आपके मूर्धा से उच्चारित होते हैं, तो इन्हें आप याद रखिएगा। नेक्स्ट है निम्न में से किस वर्ण का उच्चारण स्थान कंठ नहीं है? ऑप्शन आ का, ऑप्शन बा खा, ऑप्शन सा गा, ऑप्शन रा डा। हमें वो वर्ण पहचानने हैं जिनका उच्चारण स्थान कंठ से नहीं होता है, तो यहाँ पे का, खा, गा इनका उच्चारण स्थान कंठ से होगा, लेकिन ढा का उच्चारण स्थान कंठ से नहीं होता, तो ये आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट है निम्न में कौन संयुक्त वर्ण नहीं है? संयुक्त वर्ण आपके चार होते हैं जिसके अंतर्गत छा, त्रा, ज्ञा और ये ऋषि आता है। तो यहाँ पे देखेंगे छा दिया हुआ है, त्रा है, ज्ञा है, किंतु यहाँ पे ये वाला ऋषि नहीं रहता है, ये सिंपल सा ऋषि रहता है जो आपका इस प्रकार से बनता है। यहाँ पे देखेंगे तो एक और ये लगा दिया है, इसलिए ये ऋषि आपका गलत हो जाएगा, ये आपके संयुक्त वर्ण के अंतर्गत नहीं है। अगर राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर द. और आज की क्लास का ये अंतिम प्रश्न है। वीडियो को सभी लोग लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। प्रश्न नंबर 50 है, निम्न में से कौन सा सही है? हमें यहाँ पे सही पहचानना है कौन सा है। ऑप्शन नंबर आ, डा डा को वर्णमाला में स्थान प्राप्त है। ऑप्शन नंबर बा पहला तथा तीसरा वर्ण महाप्राण होता है। ऑप्शन सा चा छा जा इस पर संघर्षी है। ऑप्शन दा यार अलावा ऊष्म वर्ण है। तो इनमें से कौन सा सही है ये हमें पहचानना है। यदि ऑप्शन नंबर आ देखेंगे तो डा और डा ये वर्णमाला में इनको स्थान प्राप्त नहीं है। डा और डा को यहाँ पे हम उत्क्षिप्त के अंतर्गत इन्हें रखा जाता है, इसलिए ये ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा। दूसरा है पहला तथा तीसरा वर्ण महाप्राण होता है। महाप्राण आपके दूसरे और चौथे जो वर्ण होते हैं ये महाप्राण के अंतर्गत आते हैं, इसलिए ये भी गलत होगा। पहले और तीसरे जो वर्ण होते हैं वो आपके अल्प प्राण के अंतर्गत आते हैं, इस पॉइंट को याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है चा छा जा इस पर संघर्षी है, तो ये आपका सही है। नेक्स्ट है यार अलावा ऊष्म वर्ण है, तो याद रखिएगा यार अलावा ये आपके अंतःस्था के अंतर्गत आते हैं, अंतःस्था के अंतर्गत यारा अलावा आते हैं, इसलिए ये गलत हो जाएगा। यदि बात की जाए ऊष्म वर्ण की तो ऊष्म वर्ण आपके चार होते हैं, शा शा स हा, ये आपके ऊष्म वर्ण के अंतर्गत आते हैं। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा। आज की क्लास का अंतिम प्रश्न था। वीडियो को सभी लोग लाइक जरूर कर दीजिएगा और किसी भी प्रकार का आप किसी भी प्रश्न से डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।